हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन टैग। पिछले क्लास में हमने देखा था जो हमारी सीरीज चल रही है ग्रामर बुक की, यानी plinth to paramount book की, उसमें हमने किया था पिछले क्लास में ग्रामर को कवर। आज हम कवर करने वाले हैं क्वेश्चन टैग। तो क्वेश्चन टैग क्या होता है, इसके कॉन्सेप्ट क्या है, क्वेश्चन टैग हम कैसे बनाते हैं, वो सब हम इस वीडियो में देखेंगे और इसके अंत में हम एक्सरसाइज करेंगे ताकि हमारी प्रैक्टिस हो जाए। तो ये करवाने का मेरा मोटिव बस ये है कि क्वेश्चन टैग से भी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। और वो आते कैसे हैं, तो वो आते हैं कॉमन एरर में, ठीक है। कॉमन एरर में इससे एक या दो क्वेश्चन कंफर्म पूछ ही दिया जाता है। तो क्या करेंगे, हम कवर करेंगे कि हाँ कैसे हम क्वेश्चन को डील करेंगे, कैसे हम राइट आंसर दे करके आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन टैग होता क्या है। तो किसी भी वाक्य के बाद आने वाला एक छोटा सा सवाल, ठीक है, उसी को क्या कहते हैं, क्वेश्चन टैग कहते हैं, ठीक है। जैसे दिया हुआ है राम वर्क्स हार्ड, राम कड़ी मेहनत करता है, डजंट ही, क्या नहीं करता है। तो इसी को क्या बोलते हैं, क्वेश्चन टैग बोलते हैं। यानी सवाल के अंत में, वाक्य के अंत में जो छोटा सा एक सवाल आता है, तो हमारा सवाल क्या आया, डजंट ही, क्या नहीं करता है। सेंटेंस हमारा क्या है, राम वर्क्स हार्ड, राम कड़ी मेहनत करता है। उसके बाद क्या बोला जा रहा है, डजंट ही, क्या नहीं करता है। तो एक्सप्रेस, एक्सप्रेशन हम शो करते हैं, क्या नहीं करता है, तो यही सवाल जो है उसे को हम कहते हैं question tag. He is not coming, वो नहीं आ रहा है, इज ही, क्या वो आ रहा है। तो यही हो गया हमारा क्या, क्वेश्चन टैग, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन टैग को कैसे बनाते हैं उसके रूल समझे। बहुत छोटा सा चैप्टर है लेकिन हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे एक क्वेश्चन आ जाता है तो एक क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में दो नंबर दे करके जाएगा अगर आप अच्छे से इसे पढ़ लोगे तो। तो चलिए देखिए, पहला रूल क्या है कि वाक्य एवं क्वेश्चन टैग का एक ही टेंस में होना चाहिए, ठीक है। वाक्य और क्वेश्चन टैग दोनों क्या होने चाहिए, एक ही टेंस के होने चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि अगर प्रेजेंट में अगर टेंस दे दिया है तो जैसे यहाँ पे देखो क्या है, राम वर्क्स हार्ड, राम कड़ी मेहनत करता है, यानी कि जो टेंस है वो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में। तो इसका जो क्वेश्चन है यहाँ पे जो बनाया हुआ है सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो जो क्वेश्चन बनाया हुआ है डजंट ही, तो ये भी क्या है, ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में है, ठीक है। और यहाँ पे देखो ही इज नॉट कमिंग, ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में टेंस सेंटेंस, तो यहाँ पे इज ही, इज ही भी क्या है, जो क्वेश्चन है वो दिया हुआ है हमारा प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो आपको बात समझ में आ गई होगी, जिस टेंस में सेंटेंस रहेगा, वाक्य रहेगा, उसी टेंस में क्वेश्चन टैग का आंसर देना है, यानी क्वेश्चन, ठीक है। और दूसरा रूल क्या है, अगर पॉजिटिव हो तो क्वेश्चन टैग निगेटिव होना चाहिए, और अगर वाक्य अगर निगेटिव हो तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होना चाहिए। कहने का मतलब क्या है, अगर सेंटेंस अगर पॉजिटिव दिया हुआ है, ठीक है, फिर से सुनिएगा, अगर सेंटेंस अगर पॉजिटिव है, जैसे राम वर्क्स हार्ड, ये सेंटेंस क्या है, पॉजिटिव है, लेकिन इसका जो क्वेश्चन बना है वो बना है निगेटिव में। क्वेश्चन टैग किसमें बना है, निगेटिव, डजंट ही, यानी नॉट लग गया। और सेकंड में देखो दिया हुआ है ही इज नॉट कमिंग, मतलब ये क्या है यहाँ पे निगेटिव में है सेंटेंस, लेकिन यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन टैग बना वो बना क्या, पॉजिटिव में, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, फिर से समझिएगा, पॉजिटिव हो अगर वाक्य तो क्वेश्चन टैग होगा निगेटिव, और अगर वाक्य निगेटिव हो तो क्वेश्चन टैग होगा पॉजिटिव। तो दो रूल आपको अच्छे से क्लियर हो गए। तीसरा रूल समझो, क्वेश्चन टैग में हमेशा प्रोनाउन का प्रयोग करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन टैग में हमेशा प्रोनाउन का प्रयोग करने का मतलब है यहाँ पे राम जो है, राम है नाउन, राम क्या है यहाँ पे, राम है नाउन, ठीक है, यानी प्रॉपर नाउन है। लेकिन यहाँ पे जो हमने यूज किया है राम के बदले वो किया ही, और ही क्या है, ही है प्रोनाउन, ठीक है। तो हमेशा नाउन के बदले किसका प्रयोग करना है हमें, तो प्रोनाउन का प्रयोग करना है, ठीक है। नेक्स्ट है निगेटिव क्वेश्चन टैग में हेल्पिंग वर्ब एवं नॉट के कॉन्स्ट्रक्टेड फॉर्म का प्रयोग करें। कॉन्स्ट्रक्टेड फॉर्म का मतलब होता है जैसे did not लिखना है तो हम लिखेंगे डिडंट, हैड नॉट लिखना है तो हम लिखेंगे हैडंट, ठीक है, वॉज नॉट लिखना है तो हम लिखेंगे वॉन्ट, ठीक है। तो ऐसे हो जाएगा। तो याद हो गया आपको, तो will not को वॉन्ट कर देंगे। तो चलिए आगे देखते हैं हम क्या है हमारा। अगला है कि एक इसमें नोट करने वाली बात क्या है वो ध्यान से देखिएगा, और यही जो है एग्जाम में पूछता है, खास करके यही जो मैं अभी बताने वाला हूं। सामान्यतः एम नॉट का कॉन्स्ट्रक्टेड फॉर्म, ठीक है, कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म नहीं होता है, ठीक है। एम नॉट को हम एमंट नहीं करते हैं, एम नॉट को हम चेंज करते हैं क्वेश्चन टैग में अरंट से, ठीक है। जैसे अगर दे दिया I am a boy, ठीक है, I am a boy, तो वहां पे एमंट नहीं होगा, ठीक है, एमंट ना होकर के वहां पे क्या होगा, अरंट, क्योंकि एम नॉट का जो होता है कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म वो नहीं होता है, ठीक है। तो किसका हो जाएगा, तो हमारा एम नॉट के बदले हम यूज करेंगे are not का। जैसे I am fine तो अरंट आई, ठीक है, एमंट आई अगर आप करोगे तो ये गलत हो जाएगा, और एग्जाम में एमंट आई ही दिया हुआ रहता है तो वहां पे आपको ध्यान देना है, ठीक है। जो इसका दूसरा रूल है वो समझो, दिया हुआ है everyone, everybody, no one, none, each, every इत्यादि फॉर्म से सिंगुलर है। ये सब क्या है, इन सब के फॉर्म जो है सिंगुलर होंगे, इनके साथ सिंगुलर वर्ब और सिंगुलर प्रोनाउन इत्यादि का प्रयोग होता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन टैग में ये बहुवचन के रूप में यूज किए जाते हैं। बात समझ में आई? तो मतलब क्वेश्चन टैग में इसका जो यूज करेंगे वो हम प्लूरल के रूप में यूज करेंगे। जैसे देखो दिया हुआ एवरीवन हैज कम, क्या हुआ है यहाँ पे दिया हुआ है एवरीवन हैज कम, तो ये बनाया हुआ है हैजंट ही, इन्होंने क्या बना दिया, सिंगुलर बना दिया, जो कि क्या है, गलत है। तो बनना क्या चाहिए था, तो बनना चाहिए था यहाँ पे everyone has come haven't they, क्या बनाएंगे, हैबंट दे। हालांकि ये सिंगुलर है एवरीवन, लेकिन जब इसका क्वेश्चन टैग बनेगा तो ये दे हो जाएगा, यहाँ पे हम प्लूरल कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट समझो एक और एग्जांपल से, no one of your friends like her, तो यहाँ पे नो वन जो है यहाँ पे सिंगुलर फॉर्म में है, ठीक है, इनका फॉर्म क्या है, सिंगुलर है, लेकिन हम जब यूज करेंगे यहाँ पे दिया no, none of, none of your friends like her do they, ठीक है, do they हम करेंगे, क्या करेंगे, do they, दे का यूज करेंगे नो वन के जगह पे, ठीक है। तो समझ में आ गई बात। उसी तरह से एक और एग्जांपल है, everybody can speak English can't they, तो यहाँ पे कैन है तो यहाँ पे कांट आ गया, पॉजिटिव है तो यहाँ पे नेगेटिव आ गया, एवरीबडी के लिए यूज हो गया दे का, ठीक है। अगला जो हमारा थर्ड रूल है वो समझो, दिया हुआ है कलेक्टिव नाउन का प्रयोग सिंगुलर फॉर्म में होता है, ठीक है। कलेक्टिव नाउन, कलेक्टिव नाउन अगर आपने पढ़ा होगा तो ध्यान से सुनना, कलेक्टिव का मतलब होता है झुंड, तो कलेक्टिव नाउन का प्रयोग सिंगुलर फॉर्म में होता है। इनके क्वेश्चन टैग में सिंगुलर वर्ब एवं सिंगुलर नाउन का प्रयोग होता है। तो जैसे द जूरी, तो द जूरी क्या है, जूरी का मतलब होता है पंच, ठीक है, पंच करने वाले पाँच आदमी, ठीक है। तो जूरी क्या है, कलेक्टिव नाउन है, और यहाँ पे क्या है, इसके साथ जो वर्ब हुआ है वो यूज हुआ है हैज का, ठीक है, यानी सिंगुलर का। टेकन इट्स, इट्स क्या है, इट्स डिसीजन जो है यहाँ पे सिंगुलर, यहाँ पे देखना क्या है, सिंगुलर प्रोनाउन का यूज किया गया है यहाँ पे, ठीक है, सिंगुलर फॉर्म का यूज किया गया है। आगे समझना यहाँ पे क्या है, ये सिंगुलर प्रोनाउन का यूज किया गया है इट्स, किसके लिए, तो जूरी के लिए। और आगे जो यहाँ पे है हमारा क्वेश्चन टैग बना हुआ है वो बना हुआ है हैजंट, ठीक है। तो जूरी क्या है, जूरी कलेक्टिव नाउन है, कलेक्टिव नाउन के लिए हैजंट का यूज किया गया है और इट किया गया है जूरी के बदले, ठीक है। यानी कि आपको अब बात समझ में आ गई होगी, यहाँ पे आप हैबंट मत कर देना। नेक्स्ट हमारा दिया हुआ है क्या, अगला जो समझना रूल वो है, लेकिन अगर कलेक्टिव नाउन में मतभेद हो, वहां पे तो जूरी एक थे क्योंकि उन्होंने अपना डिसीजन सुना दिया, लेकिन अगर कलेक्टिव नाउन में मतभेद हो, ठीक है, मतलब उनका अपना अलग अलग ओपिनियन हो, मतलब हम प्रत्येक व्यक्ति की बात करें तब प्लूरल वर्ब एवं प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। जैसे द कमिटी आर डिवाइडेड, अब यहाँ पे कमिटी तो थी सिंगुलर, लेकिन ये डिवाइड हो गई, मतलब सब अलग अलग हो गया, तो इसके साथ हम प्लूरल वर्ब का भी यूज करेंगे और यहाँ पे प्लूरल प्रोनाउन का भी यूज करेंगे, देयर का, ना कि इट्स का, ठीक है। तो ओपिनियन अरंट दे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अरंट दे, ठीक है। The audience have taken their seats, यहाँ पे ऑडियंस तो हमारा है कलेक्टिव नाउन, लेकिन यहाँ पे उन्होंने अपना अपना सीट ले लिया, मतलब अलग अलग, इसलिए यहाँ पे हमने प्लूरल, प्लूरल वर्ब का यूज किया और यहाँ पे प्लूरल प्रोनाउन का यूज किया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, हैवंट दे, क्योंकि यह पॉजिटिव में है तो पॉजिटिव निगेटिव में जाएगा। नेक्स्ट है कुछ शब्द जैसे हार्डली, सेल्डम, स्केयरली, ठीक है, ये सब अपने आप में निगेटिव मीनिंग रखते हैं, याद रखिएगा। हार्डली का मतलब क्या है, मतलब, अ, हार्डली जो है अपने आप में एक निगेटिव मीनिंग रखता है, मतलब होता है बहुत मुश्किल से, ठीक है। सेल्डम का मतलब कभी नहीं, स्केयरली का मतलब ये होता है बहुत कम, रेयरली। तो ये सब क्या है अपने आप में निगेटिव है और इनके साथ हम नॉट का यूज कभी नहीं करेंगे, भूल कर भी मत करना, ठीक है। तो इनके साथ जो इनका जो क्वेश्चन टैग बनेगा वो बनेगा हमेशा पॉजिटिव, जैसे he hardly does any work, he hardly does any work. तो ये देखो हार्डली क्या है, निगेटिव मीनिंग रख रहा है, ठीक है। तो ये सेंटेंस ही निगेटिव है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे क्वेश्चन टैग बनाएंगे डज ही, ना कि यहाँ पे नॉट लगा देना। यहाँ पे आप देख रहे हो कि नॉट नहीं है तो यहाँ पे आप नॉट लगा दोगे, लेकिन नहीं, हार्डली अपने आप में क्या है, निगेटिव है, इसके साथ नॉट अपने आप जुड़ा हुआ है, तो हम यहाँ पे डज ही लगाएंगे। बेयरली का मतलब भी वही हुआ, तो इसके साथ भी हम नॉट नहीं लगाएंगे, आप लगाएंगे हैज ही। सेल्डम भी अपने आप में निगेटिव है, तो इसलिए हम यहाँ लगाएंगे इज ही, ठीक है। अब देखो हमारा अगला जो है, अगला जो हमारा समझने वाली बात है वो क्या है कि अगर सेंटेंस की शुरुआत लेटस या लेट से किया जाए तो क्वेश्चन टैग शैल वी होगा, ठीक है। अगर सेंटेंस लेट से शुरू हो या लेटस से शुरू हो, ठीक है, तो उसके साथ जो क्वेश्चन टैग जो शुरू होगा वो होगा शैल वी के साथ, क्लियर हो गया? जैसे let us go to the party tonight, मतलब क्या हो जाएगा, शैल वी, ठीक है, अस के बदले यहाँ पे वी आ जाएगा और लेट के बदले यहाँ पे क्या आ जाएगा, शैल। क्लियर हो गया? अब देखो अगला क्या है, आवेदन, ठीक है, इंपरेटिव सेंटेंस, आवेदन निवेदन वाले वाक्यों में, जैसे इंपरेटिव सेंटेंस में आग्रह के लिए क्वेश्चन टैग में वांट यू का प्रयोग होता है, ठीक है। किसका प्रयोग होगा, हम जहां पे भी देखेंगे आवेदन किया जा रहा है, निवेदन किया जा रहा है, यानी इंपरेटिव सेंटेंस है, उसके जो शुरुआत होगी क्वेश्चन टैग की वो होगी वांट से। किससे होगी, वांट यू से, ठीक है। जैसे come in, want you, come in का मतलब क्या है, इंपरेटिव सेंटेंस है, आवेदन किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम जो क्वेश्चन टैग बनाएंगे वो बनाएंगे वांट यू। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति से कोई कार्य करने को कहने के लिए कुछ ऑफर करते समय, ठीक है, क्या करेंगे, जब कुछ ऑफर करते हैं तो विल यू, ठीक है, या वुड यू का प्रयोग होता है। क्या होता है, अगर किसी से हम क्या कर रहे हैं, कुछ कार्य करने के लिए ऑफर कर रहे हैं, ठीक है, तो हम विल यू या वुड यू का करेंगे, ठीक है। अगला देखो क्या है, जैसे इसके एग्जाम्पल्स हैं, open the door would you, open the door would you, तो वुड यू से, ठीक है। Have some more tea would you, यहाँ पे वुड यू से सेंटेंस शुरू करेंगे। क्लियर है? आगे देखो क्या है, अगला जो दिया हुआ है वो है यहाँ पे देखो कांट यू बेसब्र अवस्था को दर्शाता है। कांट यू का मतलब क्या, जब कोई बेसब्री से, बहुत ज्यादा बेसब्री से किसी का इंतजार किया जा रहा है या कुछ काम ऐसा किया जा रहा है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, कांट यू। जैसे shut your mouth, can't you, तो शट योर माउथ, वो क्या कर रहा था, बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि वो व्यक्ति कब चुप होगा, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कांट यू का यूज करेंगे, ठीक है। निगेटिव सेंटेंस में देखो, निगेटिव इंपरेटिव में विल यू का प्रयोग क्वेश्चन टैग के फॉर्म में रूप में होता है, ठीक है। निगेटिव पहले से निगेटिव है तो हमें तो नॉट लगाने की जरूरत है नहीं, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, विल यू, ठीक है। जैसे don't worry, will you. Next है, अगर वाक्य में देयर सब्जेक्ट के रूप में प्रयुक्त हो तो देयर के बाद आने वाला वर्ब एवं देयर क्वेश्चन टैग के रूप में प्रयुक्त होंगे, ठीक है। तो देखो क्या है, देयर से जब कोई वाक्य शुरू हुआ, जैसे देयर इज नो वाटर, तो यहाँ पे क्या होगा, इज देयर, ठीक है, there is no water is there, ठीक है। अगला देखो क्या है, there were not good schools, were they, were there, यहाँ पे देखो वर से यूज हो रहा है सेंटेंस में, वर जो हमारा पास्ट कंटिन्यूअस का यह है, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, वर लगाएंगे और यहाँ पे देयर का यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने इज को पहले कर दिया, इसलिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट है हमारा क्या, अगला लास्ट जो है, बिल्कुल समझ लेना इसे अच्छे से। क्वेश्चन टैग हमेशा वाक्य के मुख्य भाग के अनुसार प्रयुक्त होना चाहिए। जैसे आई थिंक, ठीक है, ही इज राइट, तो इज नॉट ही, यहाँ पे मुख्य भाग क्या है, तो यहाँ पे मुख्य भाग जो है वो है ही, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I think he is right, तो इज नॉट ही, तो यहाँ पे ही का यूज करेंगे, ना कि हम आई का यूज करेंगे, ठीक है। अरंट आई मत कर देना भूल से। तो क्वेश्चन टैग हमेशा जो है वाक्य के मुख्य भाग के अनुसार, तो मुख्य भाग इसमें है ही इज राइट, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा देखो क्या आ जाता है, अब हमारा आ जाता है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है, ठीक है। आप देख लो, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, 40 क्वेश्चन है, तो एक्सरसाइज बहुत ध्यान से कर लो आप, मैं करवा देता हूं ताकि आगे आने वाले एग्जाम के लिए आपको रिवीजन हो जाए। तो चलिए देखते पढ़ते हैं। I am happy, तो मैंने बताया था जब आई से शुरू हो, ठीक है, आई से जब सेंटेंस शुरू हो तो उसका जो बनेगा क्वेश्चन टैग क्या बनेगा, अरंट बनेगा। तो I am का कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म नहीं होता है, इसलिए हम इसको क्या करेंगे, अरंट। तो क्या हो जाएगा ये, अरंट हैप्पी, ठीक है, क्या हो जाएगा ये, aren't happy. Next, next है आई डोंट राइट लेटर। देखो I don't write a letter होना चाहिए था यहाँ पे, पर यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है, क्योंकि लेटर जो है हमारा काउंटेबल नाउन है। तो देखो दिया हुआ आई डोंट राइट लेटर, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डू आई, क्या हो जाएगा, डू आई, यानी कि यहाँ पे निगेटिव पहले से है तो हमें पॉजिटिव बनाना है, तो यहाँ पे हो जाएगा डू आई, ठीक है। नेक्स्ट हमारा I did not go to college yesterday. अब यहाँ पे देखो दिया हुआ है पास्ट टेंस में डिड, ठीक है, डिड नॉट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिड आई, क्या हो जाएगा, did I, I did not go to college yesterday, did I. तो आगे देखो क्या है, it is very cold, it is very cold, ठीक है, तो it is very cold, is not यहाँ पे लगाएंगे, क्या लगाएंगे, is not, is not it, क्या लगाएंगे, इजंट it, क्या हो जाएगा, इजंट it, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्या, you have not eaten anything. अब यहाँ पे देखो हैव नॉट लग गया, क्या लग गया यहाँ पे, हैव नॉट लगा दिया इन्होंने, ठीक है, तो यहाँ पे लगाएंगे हम हैव यू, क्या लगाएंगे, हैव यू, पॉजिटिव बनाएंगे। नेक्स्ट है she does not drive carelessly. देखो दिया हुआ शी डज नॉट, अब यहाँ पे तो डज नॉट आ गया, प्रेजेंट डेफिनेट का निगेटिव है, तो यहाँ पे हम लगाएंगे डज सी, क्या बन जाएगा हमारा, डज सी। नेक्स्ट हमारा I have called him up, I have यानी कि यहाँ पे हो गया प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये निगेटिव बनाएंगे इसका तो हो जाएगा हैवंट, क्योंकि ये जो है पॉजिटिव सेंटेंस है, तो इसका हो जाएगा हैवंट आई, क्या हो जाएगा, हैवंट आई। नेक्स्ट है the boys are quite boisterous. देखो द बॉयज आर, यहाँ पे दिया हुआ सेंटेंस ध्यान से देखना, क्या दिया हुआ नंबर 8, द बॉयज आर, तो यहाँ पे आर दिया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा अरंट दे। बॉयज के लिए हम किसका यूज करेंगे, तो हम नाउन के बदले प्रोनाउन का यूज करते हैं, ठीक है, किसका यूज करते हैं, नाउन के बदले हम क्वेश्चन टैग में प्रोनाउन का यूज करते हैं, तो ये हो जाएगा the boys are quite boisterous, ठीक है। नेक्स्ट हमारा देखो my friend Ram is an egoist. Egoist का मतलब क्या होता है, देखो इगोइस्ट का मतलब होता है यहाँ पे घमंडी बोल सकते हो, ठीक है। तो देखो क्या दिया हुआ है यहाँ पे, माय फ्रेंड राम, तो राम के लिए हम क्या यूज करेंगे, राम के लिए हम यूज करेंगे क्या, प्रोनाउन का यूज करेंगे, ठीक है, किसका यूज करेंगे, प्रोनाउन का। तो यहाँ पे इज लगा हुआ तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में है तो हम बनाएंगे निगेटिव, इजंट ही, क्या हो जाएगा, इजंट ही। नेक्स्ट हमारा देखो गॉड इज ऑमनीपोटेंट। देखो ऑमनीपोटेंट का मतलब सर्वशक्तिशाली, ठीक है, ऑमनीप्रेजेंट का मतलब होता है जो सर्वज्ञ हो, सब जगह पे पहुंच जाता हो, सब जगह पे मौजूद हो, और ऑमनिसिएंट का मतलब होता है जो सब कुछ जानता हो। तो यहाँ पे दिया हुआ find the meaning of the difficulties word and learn them by heart, तो ये भी हम याद कर लेंगे, ठीक है। तो ऑमनीपोटेंट का मतलब मैंने बता दिया सर्वशक्तिशाली, ऑमनीप्रेजेंट का मतलब जो सब जगह मौजूद हो, ऑमनिसिएंट का मतलब क्या हो जाएगा, जो सब सर्वज्ञ सब कुछ जानता हो, ठीक है। तो दिया हुआ है गॉड इज ओमनीप्रेजेंट, तो इसका जो बनेगा हमारा क्या बनेगा, इज नॉट ही, क्या बनेगा, इज नॉट ही यानी इजंट ही। नेक्स्ट है the mob killed the district magistrate. अब यहाँ पे देखो दिया हुआ है the, the mob killed, killed यानी पास्ट दिया हुआ है, क्या दिया हुआ, पास्ट इंडेफिनिट, तो हो जाएगा डिड, डिडंट, डिडंट इट, क्या हो जाएगा ये, डिडंट इट, ठीक है। तो मोब का मतलब होता है भीड़, और भीड़ के लिए हम यूज करेंगे इट का, ठीक है। नेक्स्ट हमारा Bhim was a glutton, glutton का मतलब होता है पेटू, ठीक है। क्या होता है ग्लूटन का मतलब पेटू, जो बहुत ज्यादा खाए। तो देखो भीम वाज अ ग्लूटन, तो यहाँ पे वजंट ही कर देंगे, क्या कर देंगे, वाज नॉट ही यानी वजंट ही, तो क्योंकि ये पॉजिटिव में है तो हमें बनाना है निगेटिव में, तो ये हो जाएगा वजंट ही, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा वी सी सोमनाबुलिस्ट। देखो सोमनाबुलिस्ट का मतलब होता है नींद में चलने वाला, क्या होता है, नींद में चलने वाला, ठीक है। Is in movies very often. देखो सोमनाबुलिस्ट यहाँ पे दिया वी सी यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात की जा रही है, ठीक है। किसकी बात की जा रही है, प्रेजेंट इंडेफिनिट की, तो यहाँ पे हम लगाएंगे निगेटिव बनाएंगे, तो हम बनाएंगे डोंट वी, ठीक है। क्या बनाएंगे यहाँ पे, डोंट वी. यहाँ पे देखो ध्यान से देखना क्या है, यहाँ पे दिया हुआ है वी सी, तो हो जाएगा डोंट वी, ठीक है, निगेटिव। नेक्स्ट है Bhagat Singh was a martyr. देखो मार्टियर का मतलब होता है देशभक्त, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, वजंट ही, क्या हो जाएगा, भगत सिंह के लिए यूज होगा ही, और यहाँ पे वॉज जो है पॉजिटिव है तो हम बनाएंगे निगेटिव, तो बन जाएगा वजंट ही, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला जो हमारा दिया हुआ है वो दिया हुआ है we see conjurers in the circus. देखो दिया हुआ वी सी, अब सॉरी यहाँ पे हाँ सी दिया हुआ है, तो यहाँ पे क्या बात हो जाएगी, यहाँ पे देखो सी का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे देखता है, ठीक है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात की जा रही है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे किसका, यहाँ पे हम निगेटिव बनाएंगे, ठीक है, और ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही जवाब देंगे तो हमारा हो जाएगा डोंट वी, क्या हो जाएगा, डोंट वी. नेक्स्ट है क्या, Asthma is not a contagious disease. देखो अस्थमा क्या दिया हुआ है, अस्थमा। अब यहाँ पे बीमारी की बात आ रही, asthma is not a contagious disease, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इज नॉट लगा हुआ तो हम पॉजिटिव में बनाएंगे तो इज इट हो जाएगा। इट इसलिए यूज करेंगे क्योंकि अस्थमा एक बीमारी है, ठीक है, और अस्थमा के लिए इट का यूज करेंगे। नेक्स्ट है we use to see epidemic in villagers earlier. देखो क्या है, वी यूज टू सी, क्या बात हो रही है यहाँ पे, अब देखना यूज्ड यानी कि पास्ट एंड डेफिनेट की बात हो रही है, तो हम यहाँ पे यूज करेंगे डिडंट का, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव में है और ये जो है पास्ट का इंडेफिनिट है, तो यहाँ पे हो जाएगा डिडंट वी, क्या हो जाएगा, डिडंट वी. नेक्स्ट है Sanjeevani was considered to be as panacea. Panacea का मतलब है रामबाण, ठीक है, रामबाण औषधि आप बोल सकते हो, ठीक है। तो संजीवनी वॉज यहाँ पे दे दिया है, क्या दे दिया है, वॉज, तो यहाँ पे पॉजिटिव है तो हो जाएगा वॉजंट इट, क्या हो जाएगा, वॉजंट इट। जब इसका बनाएंगे हम क्वेश्चन टैग तो ये हो जाएगा वॉजंट इट, ठीक है। तो संजीवनी के लिए इट का यूज कर देंगे और यहाँ पर वॉज पॉजिटिव है तो निगेटिव बना देंगे।
नेक्स्ट है we find too many monologues in Shakespeare's plays. यहाँ पे देखो फाइंड, फाइंड का मतलब क्या, पाता है, यानी प्रेजेंट एंड डेफिनेट, ठीक है। तो इसका हम यूज करेंगे कैसे, ये हमारा क्या है, यहाँ पे दिया हुआ टू मेनी, क्या दिया हुआ है यहाँ पे, दिया हुआ टू मेनी, ठीक है। वी फाइंड टू मेनी, तो हम बनाएंगे इसका डोंट वी, क्या बनाएंगे, डोंट वी हो जाएगा ये, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं। अगला जो हमारा दिया हुआ है सेंटेंस, वो देखो दिया हुआ है we had not got any remuneration. देखो यहाँ पे जो दिया हुआ है we hadn't, hadn't यानी निगेटिव, यानी पास्ट की बात की जा रही है, वो भी पास्ट परफेक्ट की। तो हमारा जो क्वेश्चन टैग भी रहेगा वो रहेगा पास्ट परफेक्ट में। तो सिंपल सा है, इसमें हम कर देंगे सिर्फ हैड we, not को हटा देंगे, हैड को लगा देंगे, अब वी को हम लास्ट में कर देंगे तो हो जाएगा हैड we, ठीक है। तो we had not got any remuneration यानी हैड we. Next है हमारा पॉलीगेमी, ठीक है। पॉलीगेमी का मतलब होता है बहुविवाही, ठीक है, मतलब जो बहुत सारा शादी करे उसे हम कहते हैं पॉलीगेमी, ठीक है। तो देखो दिया हुआ है पॉलीगेमी हैज बीन, तो यहाँ पे हैज जैसे ही देख लिया ना, क्या देख लिया हमने, हैज, ठीक है। अब जब हमने हैज देख लिया तो ये क्या हो जाएगा हमारा नॉट, यानी इसमें हम नॉट जोड़ देंगे क्योंकि पॉजिटिव है, तो हो जाएगा हैजंट it, क्या हो जाएगा, हैजंट it. नेक्स्ट हमारा क्या, Charles Sobhraj was an impostor. Impostor का मतलब होता है बहरूपिया, ठीक है, क्या होता है, बहरूपिया, ठीक है। तो देखो क्या है यहाँ पे चार्ल्स सोबराज, तो यहाँ पे देखो वॉज आ रहा ना, तो वॉजेंट ही, क्या हो जाएगा ये, वॉजेंट ही, ठीक है। नेक्स्ट जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है कि हिंदूज प्रैक्टिस आइडोलेट्री। आइडोलेट्री का मतलब होता है जो मूर्ति का पूजा करे, ठीक है। तो यहीं पर आइडियल है, तो आइडियल का मतलब याद रखना, आइडल का मतलब मूर्ति पूजा। तो देखो यहाँ पे प्रैक्टिस यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात की जा रही है, प्रैक्टिस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डोंट दे, तो यानी हिंदूज के लिए क्या आ जाएगा, दे आ जाएगा, ठीक है। तो डोंट दे इसका जो बनेगा वो बनेगा क्वेश्चन टैग। नेक्स्ट है अगला देखना हमारा जो दिया हुआ है वो है my nephew is an ambidextrous. Ambidextrous का मतलब होता है जो दोनों हाथों से काम करने में दक्ष हो या जो बहुत अच्छे तरीके से दोनों हाथों का यूज कर पाए, ठीक है। तो देखो दिया हुआ है यहाँ पे क्या, माय नेफ्यू इज एन, तो यहाँ पे पॉजिटिव है, लेकिन ये क्या है हमारा सेंटेंस प्रेजेंट क्या है, तो हो जाएगा इज नॉट ही, क्या हो जाएगा यहाँ पे इजंट ही, ठीक है, क्या हो जाएगा इजंट ही। नेक्स्ट है he is a pessimist. Pessimist का मतलब होता है आशावादी, निराशावादी, ठीक है। पेसिमिस्ट का मतलब क्या होता है, निराशावादी। तो यहाँ पे देखो दिया हुआ है कि ही इज अ पेसिमिस्ट, ठीक है, ही इज अ पेसिमिस्ट, यहाँ पे इज है तो हो जाएगा इजंट ही, क्या हो जाएगा इजंट ही। नेक्स्ट है everyone has came to late, come to late today. अब यहाँ पे दिया हुआ है क्या, एवरी वन, ध्यान देना, और बात आई थी एवरी वन नो वन, तो ये सब सिंगुलर है, लेकिन जब हम इसका क्या बनाते हैं, क्वेश्चन टैग बनाते हैं, तो हमारा प्लूरल हो जाता है। तो हमारा क्या बन जाएगा, ये बनेगा हैबंट दे, क्या बन जाएगा हैबंट दे। और एवरी वन के लिए हम दे का यूज करेंगे और हैज की जगह पे हमारा क्या हो जाएगा हैव, क्योंकि ये जब क्वेश्चन टैग में होता है तो ये प्लूरल हो जाता है और हैव हमारा प्लूरल है तो इसलिए हैव लगाएंगे ना कि हैज। नेक्स्ट है हमारा the mob has lynch the thief, ठीक है, मोब का मतलब भीड़ होता है, तो यहाँ पे देखो दिया हुआ है द मोब हैज, तो भाई हैजंट हो जाएगा, हैजंट it, मोब के लिए इट आ जाएगा और यहाँ पे हैजंट हो जाएगा क्योंकि पॉजिटिव में है तो क्वेश्चन टैग हमारा निगेटिव हो जाएगा।
नेक्स्ट है the audience the audience have taken their seats. तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, ये बट गया है। ऑडियंस हालांकि है क्या हमारा, तो है हमारा कलेक्टिव नाउन, लेकिन यहाँ पे बट गया है ऑडियंस, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे हैव का यूज किया गया है, यानी प्लूरल वर्ब का यूज किया गया है, ठीक है। तो हम जो यहाँ पे बनाएंगे हमारा बनेगा क्या, यहाँ पे बन जाएगा देखो हैजंट दे, क्या बन जाएगा, हैजंट दे, ठीक है, क्या बन जाएगा, हैजंट दे, ठीक है। अगला जो हमारा दिया हुआ है वो दिया हुआ है हैजंट नहीं, सॉरी हैबंट दे, ठीक है, हैबंट दे याद रखना। नेक्स्ट हमारा क्या, अगला जो हमारा इडियम, इडियम बोल रहा हूँ, अगला जो हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, सेंटेंस दिया हुआ है, वो दिया हुआ है हैव सम मोर टी। अब यहाँ पे रिक्वेस्ट किया जा रहा है, क्या किया जा रहा है, निवेदन। और जहाँ पे निवेदन किया जाए, रिक्वेस्ट किया जाए, वहां पे हम किसका यूज करेंगे, तो विल का यूज करेंगे या तो वुड का यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे will you भी हो सकता है और वुड you भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे नॉट मत लगाइएगा, ठीक है, will you या वुड you. नेक्स्ट फिर से है वेट फॉर मी, ठीक है, क्या है यहाँ पे वेट फॉर मी, तो यहाँ पे भी निवेदन की जा रही है, ठीक है, यानी रिक्वेस्ट किया जा रहा है, तो यहाँ पे भी विल होगा या फिर कैन भी हो सकता है, ठीक है, will you या कैन you. नेक्स्ट है हमारा क्या, यहाँ पे देखो लेट्स से, अब लेट्स यहाँ पे बात आ रही है लेट्स से, तो मैंने बताया था जहाँ पे लेट्स से या फिर लेटस से सेंटेंस शुरू हो तो वहां पे हम यूज करेंगे सेल का। हमारा सेंटेंस किससे शुरू होगा, तो सेल का, ठीक है। तो लेट्स, लेट्स का मतलब क्या होता है, सुन लो ध्यान से, लेटस होता है, ठीक है। लेट्स का फुल फॉर्म जो होता है लेटस होता है, तो यहाँ पे अस आ रहा है, तो अस के बदले हम किसका यूज करेंगे, वी का, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा सेंटेंस बनेगा, मतलब क्वेश्चन टैग जो बनेगा हमारा बनेगा सेल we, क्या बनेगा, सेल we, ठीक है। अगला जो हमारा है ध्यान से देखना, जो दिया हुआ है ही हैज बेयरली, देखो बेयरली अपने आप में निगेटिव है, बेयरली, हार्डली, स्केयरली, याद कर लो हार्डली, ठीक है, और स्केयरली और बेयरली अपने आप में निगेटिव है, इनके साथ हम नॉट का यूज कभी नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ है इन्होंने क्या, he has barely anything to wear, तो यहाँ पे क्या बनाएंगे, हैज ही, क्या बनाएंगे, हैज ही। ये मत सोचना कि हाँ नो नहीं लगा हुआ तो हम नो लगा देंगे, नहीं, बेयरली का मतलब अपना निगेटिव अर्थ रखता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है इडियम, सॉरी जो हमारा है क्वेश्चन वो है समबडी इंटर्ड द रूम। देखो यहाँ पे आप बात आ रही इंटर्ड यानी कि पास्ट एंड डेफिनेट की, तो पास्ट एंड डेफिनेट के लिए हम यूज करेंगे डिड का, किसका यूज करेंगे, डिड का, तो हमारा हो जाएगा डिडंट दे। दे इसलिए होगा क्योंकि ये समबडी है और समबडी हमारा सिंगुलर होता है, लेकिन हम इसका जब बनाते हैं क्वेश्चन टैग तो वो प्लूरल में हो जाता है, उसके लिए हम यूज करते हैं दे का, तो क्या हो जाएगा डिडंट दे। नेक्स्ट है I think you are right. I think, अब यहाँ पे देखो बात किसमें आ रही है, हमें मेन सेंटेंस का यूज करना है, ठीक है, मेन सेंटेंस का बनाना होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अरंट यू, क्या हो जाएगा अरंट यू, ना कि यहाँ पे आई लगाना, ठीक है, क्योंकि मेन हमारा सेंटेंस है यू आर राइट। देखो कितनी नई चीजें सीखने को मिल रही हैं और यही एग्जाम में आ जाएगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए देखना जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्या, दिया हुआ है I feel he is hungry, तो हमारा मेन सेंटेंस जो है वो है ही इज हंग्री, यहाँ पे लगाएंगे इजंट ही, क्या बनाएंगे हम, इजंट ही, तो राइट जो हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन टैग हो जाएगा इजंट ही। नेक्स्ट हमारा there are many boys in this school. अब देखो देयर आर मेनी यानी प्रेजेंट कंटिन्यूअस की बात की जा रही है हमारी, तो यहाँ पे क्या है आर लगा हुआ है, ठीक है, तो अरंट देयर हो जाएगा, क्या हो जाएगा अरंट देयर, निगेटिव बनाएंगे। नेक्स्ट है नोबडी ब्रदर्स बोदर्स, देखो दिया हुआ है नोबडी बोदर्स, ठीक है, तो अब सेंटेंस किससे शुरू हुआ है, तो सेंटेंस शुरू हुआ है नोबडी से, ठीक है, और नोबडी जो है वो सिंगुलर होता है, लेकिन हम जब इसका क्या बनाते हैं, इसका जब क्वेश्चन टैग बनाते हैं तो प्लूरल फॉर्म में यूज होता है, तो इसके लिए हम यूज करेंगे नोबडी, तो निगेटिव तो पहले ही लग गया, तो हम इसका लगाएंगे डू दे, क्या बनाएंगे डू दे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा इट हार्डली रेन्स हियर, तो देखो हार्डली आ गया, अभी मैंने कुछ देर पहले बताया था हार्डली अपने आप में निगेटिव है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, तो ये हमारा हो जाएगा, देखो ये हमारा क्या हो जाएगा, जो हम इसका बनाएंगे वो बनाएंगे डज से, ठीक है, क्या बनाएंगे डज इट, ठीक है, तो क्या हो जाएगा डज इट, डजेंट मत कर देना, ठीक है, यहाँ पर रेन से यानी प्रेजेंट डेफिनेट है तो डजेंट मत कर देना, यहाँ पे क्या हो जाएगा डज नॉट मत कर देना, यहाँ पे हो जाएगा डज ही, ठीक है, डज इट, क्या हो जाएगा डज इट, ठीक है। नेक्स्ट हमारा वो है the jury was unanimous in its decision, यहाँ पे, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, देखो द जूरी, क्या बात की जा रही है, द जूरी की बात की जा रही है, ठीक है, तो यहाँ पे वॉज है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखना ये सेंटेंस जो, जो जूरी जो है डिवाइड नहीं हुआ, मतलब एक साथ अपनी ओपिनियन बनाए रखी हुई है, मतलब क्या है ये हमारी कलेक्टिव नाउन है, ठीक है, तो इसीलिए हम यहाँ पे कर देंगे वॉजेंट इट, जूरी के लिए क्या यूज हो जाएगा वॉज, इट यूज हो जाएगा और वॉज के साथ लगा देंगे नॉट, तो वॉजेंट इट। नेक्स्ट है आई एम टायर्ड, ठीक है, तो आई एम टायर्ड का बिल्कुल आसान है, अरंट आई हो जाएगा, क्या हो जाएगा अरंट आई, ना कि एमंट आई। तो इसी तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आई होप आपको वीडियो मजा आया होगा। एक छोटा सा चैप्टर आपको पढ़ के बिल्कुल आप थोड़ा सा टाइम दोगे सारा कुछ समझ में आ जाएगा आपको, और आप एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन आराम से रिलेटेड आएंगे और आप करके आ जाओगे। तो वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।